नमस्कार, आप देख रहे हैं Z10 News और मैं हूं आप सबके साथ साक्षी शर्मा। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबर से, जहां आज का हमारा चर्चा का विषय है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या की राम जन्मभूमि पर बन रहे राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए आज से विशेष अनुष्ठान शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि यह अनुष्ठान पूरे 11 दिन चलकर 22 जनवरी को पूरा होगा। जब राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी, उसके बाद ही श्री राम के भक्तों को उनकी मूर्ति के दर्शन हो पाएंगे।
आपको बता दें कि पीएम मोदी ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने अपने एक्स हैंडल पर एक पोस्ट शेयर करते हुए उसमें लिखा है कि मैं आज से 11 दिन का विशेष अनुष्ठान आरंभ कर रहा हूं। मैं आप सभी जनता जनार्दन से आशीर्वाद का आकांक्षी हूं। इस समय अपनी भावनाओं को शब्द में कह पाना बहुत ही मुश्किल है। पीएम ने अपने इस ऑडियो संदेश में बताया है कि 22 जनवरी को उस अद्भुत पल के साक्षी बनेंगे जिस पर पूरी दुनिया की नजर है। पीएम ने बताया कि प्राण प्रतिष्ठा से पहले 11 दिनों का विशेष अनुष्ठान कर रहे हैं, जो एक तपस्वी की तरह होगा। इस पोस्ट के अलावा पीएम मोदी ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक ऑडियो भी शेयर किया है, जिसमें उन्होंने अपनी राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर अपनी भावनाएं व्यक्त की हैं। इसे सुनकर सभी उनका समर्थन भी कर रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें कि पीएम मोदी के अलावा आरएसएस भी दूसरी तरफ बीजेपी राम मंदिर के कार्यक्रम को लेकर काफी उत्साहित है और उसका भव्य आयोजन सुनिश्चित करने के लिए जी जान से जुटी हुई है। ऐसे में आरएसएस के सदस्यों ने ही कार्यक्रम को और भी भव्य और दिव्य बनाने का जिम्मा उठाया है। बताया जा रहा है कि आरएसएस बीजेपी के कार्यकर्ता घर घर जाकर अक्षत निमंत्रण दे रहे हैं। वो लोगों से 22 जनवरी को हर घर में दीपक जलाने की भी अपील कर रहे हैं।
साथ ही आपको ये भी बता दें कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए देश विदेश की कई जानी मानी हस्तियों को न्योता दिया गया है, जिसमें विपक्ष के नेता भी शामिल हैं। हालांकि देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस ने राम मंदिर के कार्यक्रम में शामिल होने से इनकार कर दिया है। अब इसी बीच सपा के नेता अखिलेश यादव ने भी ये दावा करते हुए कहा है कि उन्हें प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने का कोई भी न्योता नहीं भेजा गया, जिसे लेकर पार्टियों के बीच तनातनी चल रही है। आज के लिए बस इतना ही। हम मिलेंगे एक नई।